यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे उन में से एक छे साल का था और एक दस साल का दोनों बहुत अच्छे दोस्ते बिल्कुल छोले के जय और वीरू जैसे दोनों हमेशा साथ साथ रहते साथ साथ खेलते साथ साथ खाते पीते साथ साथ नाते दोते नहीं तो एक दिन वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते खेलते उनमें से जो बड़ा बच्चा था, दस साल वाला, वो एक मोई में गिर गया गिर गया और जोर जो उसे चीखने चिताने लग गया, तो जो उसको तैरना नहीं आता अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा था, छोटा था, छे साल का, उसने अपने आसपास में देखा और उसको कोई नजर नहीं आया, उसको कोई नहीं देखा, जिसको कि वो बुला सके हेल्प के लिए और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे, जिसके एक रसी बंदी हुई थी उसने एक सेकंड भी वेस नहीं किया, उस बाल्टी को उठा करके प्लेमे फैट दिया और अपने दोस्त को बोला के पकड़ ले इसको, उसके दोस्त ने पकड़ा और वो अपनी पूरी ताहट लगा करके पागलों की तरह उसको खीचने लगा खीचता रहा, खीचता रहा, खीचता रहा, अपनी पूरी जान लगा दी उसने चोटेशे बच्चे ने, छे साल के, और दस साल के बच्चे ने उस बाल्टी को पकड़ा हुआ था खीष तरा खीष तरा और तब तक नहीं रुका जब तक उसने अपने दोस्त को बचा नहीं लिए जब तक वो बाद नहीं लिए अब यहां तक तो ठीक था यहां तक तो एक आनी समझ आती है लेकिन हुआ क्या कि जैसे ही यह दो बच्चे जब दोनों एक हो गए जब भार आए और आकर करके गले मिल रहे रो रहे और खुश हो रहे एक तरफ उनको डर भी लग रहा था डर था कि अब गाउं जाएंगे तो बहुत बटाई होगी जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुए में गिर गए और यह सब चीज़े होई लेकिन मज़े की बात है ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जब गाउं गए और जा करके उन्होंने अपने घरवालों को बताया बाकी गाउंवालों को बताया तो किसी ने विश्वास नहीं किया कुरे गाउंवालों ने और वो अपनी जगे बिल्कुल ठीक थे क्योंकि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो एक बाल्टी पानी से भरी हुई वो उठा सके तो इतने बड़े बच्चे को इतनी उपर खीचना तो बहुत दूर की बात है लेकिन एक आदमी था उस गाउं में उसने विश्वास कर लिया उनको सब रहीम चाचा कहते थे उस गाउं के सबसे समझदार मुजर्गों में से एक और सबको लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई नो कोई बात होगी कोई नो कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं और फिस सारे गाउं वाले इखटे हो करके उनके पास में गए और जा गर के बोले कि देखो जी हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा आप भी बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है तो उनको हसी आ गई वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बता हूँ वो बच्चा बता तो रहा है उसने कैसे किया बाल्टी को उठा गर के कुए में फैका उसके दोस ने बाल्टी को बखडा उसने रसी को खीचा और अपने दोस को बचा लिया तो आपको पता तो है उसने कैसे किया बच्चा बता तो रहा है इसमें मैं क्या बता हूँ तो सारे गाउँवाले उनकी शकल देख रहे है फिर कुछ देर बाद वो बोले कि सवाल ये नहीं है कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर बाया सवाल ये है कि वो ये क्यों कर बाया कि उसके अंदर इतनी दागत कहां से आई और बोले इसका सिर्फ एक जवाब है सिर्फ एक कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया उस टाइम पे उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता कोई नहीं था कोई नहीं यहां तक की वो खुद भी नहीं वो खुद भी नहीं